जय हिंद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने Ck computer academy में। मैं चंद्रप्रकाश आज आपको कंप्यूटर के basic knowledge के बारे में बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप अपने कंप्यूटर को ऑपरेट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो आपको छोटा-छोटा यहाँ पर आइकन दिखाई दे रहे हैं, इनको आप फोल्डर भी कह सकते हैं, आइकन भी कह सकते हैं। जब लोग कोई चीज़ सेव करते हैं तो वहाँ पे ऑप्शन पूछता है कि आपको डेस्कटॉप पे रखना है, डॉक्यूमेंट में रखना है, किसी फोल्डर या ड्राइव में रखना है। तो आप जो है वहाँ से बताते हैं, अगर डेस्कटॉप बताते हैं तो जो भी चीज़ आप सेव करते हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई देता है। तो ये आपको जो दिखाई दे रहे हैं सिंबल्स, ये सभी आपके हैं फोल्डर या आइकन्स। नॉर्मल में इसे आइकन्स कहते हैं, लेकिन जो है बोलचाल की भाषा में आप इसको फोल्डर भी कह सकते हैं। उसके नीचे आप यहाँ से जो पतली पट्टी दिखाई दे रही है आपको हॉरिजॉन्टल में, तो यह होता है टास्क बार। अब टास्क बार में सबसे पहला जो ऑप्शन दिया यहाँ पर दिया, यह है हमारा स्टार्ट मेनू। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो देखिए सभी आपको जो है ऑल प्रोग्राम यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि मान लीजिए आप किसी के यहाँ जो है भोजन करने के गए किसी रेस्टोरेंट में, तो आपको वहाँ पे मेनू मिलता है और उस मेनू को आप देख कर जो है जो भी आपको पसंद होता है उसको जो है आप ऑर्डर करते हैं। तो उसी प्रकार जो है आपको यहाँ पे मेनू मिल जाता है। अब इसमें से जिस भी सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम पे आपको वर्क करना होता है आप उसको यहाँ से ओपन करके चला सकते हैं। तो यहाँ से आपको जो है प्रोग्राम्स मिल जाते हैं। उसके अलावा जो है यहाँ पे कुछ शॉर्टकट जो बनाए गए हो वो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। शॉर्टकट बनाया कैसे जाता है, मान लीजिए कि आपको एम एस वर्ड का शॉर्टकट बनाना है तो माइक्रो ऑफिस पे क्लिक किए और यहाँ पे मैंने एम एस ऑफिस को यहाँ से पकड़ा, एम एस ऑफिस वर्ड 2007। अगर 10 होता तो डेल लिखा होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 लिखा होता है। अब इसको आप पकड़ के चाहिए तो यहाँ पर रख सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं डेस्कटॉप पे रखना तो इसे आप लाकर डेस्कटॉप पे ऐसे छोड़ देंगे तो डेस्कटॉप पे भी आ जाएगा। तो देखिए इस प्रकार से डेस्कटॉप पे भी आ जाता है। और अगर आपको ये आइकन छोटे लग रहे हों या बहुत बड़े लग रहे हों तो आप कैसे इसको मैनेज कर सकते हैं, तो उसके लिए जब आप राइट क्लिक करते हैं तो आपको पहला ऑप्शन दिखाई देता है व्यू का। अब व्यू का जो आपको दो ऑप्शन देता है ये सभी आइकन्स के लिए होते हैं। पहला ऑप्शन आपको दिया लार्ज आइकन। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके जो आपको जो है फोल्डर दिखाई दे रहे हैं, जो आइकन दिखाई दे रहे हैं, बहुत बड़ा दिखाई देने लगता है। व्यू पे और लार्ज पे आप लेफ्ट की प्रेस कर देते हैं अपने माउस का, तो देखिए इतना बड़ा बड़ा जो है आपको आपके आइकन्स दिखाई देने लगते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मीडियम साइज में हो जाए तो राइट क्लिक करेंगे अपने माउस से, व्यू पे आएंगे और यहाँ पे मीडियम आइकन्स पे क्लिक कर देंगे तो ये जो आपका आइकन्स है ये मीडियम साइज में हो जाएंगे। लेकिन आप चाहते हैं कि और छोटा हो जाए तो क्या करना, व्यू पे आना है और आने के बाद यहाँ पे लिखा स्मॉल आइकन्स, तो आपको स्मॉल आइकन्स पे क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, आप, आपके जो आइकन्स है ये छोटे हो जाएंगे। इसके अलावा जो है मैं आपको यहाँ से नीचे दिखा देता हूँ, यहाँ पे लिखा ऑटो अरेंज आइकन। अगर यहाँ पे टिक नहीं लगा हुआ है तो आप जो है ये आइकन्स को कहीं पर भी रख सकते हैं। मैं पहले थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ जिससे आपको दिखाई दे।
तो इसको जो है आप कहीं पे भी रखेंगे तो चारों तरफ यहाँ पे इस प्रकार से आप रख सकते हैं। लेकिन यदि आप व्यू पे आके यहाँ पे ऑटो अरेंज आइकन पर टिक कर दिए, यहाँ पहले से टिक लगा हुआ है, तो जो है ऑटोमेटिक जो भी आइकन्स हो गए वो ऑटोमेटिक अरेंज होते रहेंगे। इस पर आप क्लिक कर दिए तो देखिए अरेंज हो गया, मुझे ले जाकर यहाँ पे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब क्या होगा, जितने भी आप आइकन्स या फोल्डर बनाएंगे तो आपका पहले ये फिल होगा, फिर दूसरा लाइन फिल होगा, फिर तीसरा लाइन फिल होगा, इस प्रकार से यह वर्क करेगा। इसके बाद नीचे यहाँ पर दिया है आपका शो डेस्कटॉप आइकन। अगर आपको यहाँ पर टिक लगा है तो आपके डेस्कटॉप पे एक ये सब आइकन दिखाई देंगे, और यदि टिक नहीं लगा है तो आपको डेस्कटॉप पे कोई भी आइकन दिखाई नहीं देंगे। जैसे कि व्यू पे आ गए और यहाँ पे शो डेस्कटॉप पे हमने इसको अनटिक कर दिया। जैसे अनटिक किया तो देखिए आपको हमारे डेस्कटॉप पे किसी भी प्रकार का आइकन्स नहीं दिखाई दे रहे हैं। अब आइकन्स लाना हो तो आपको क्या करना है, अपने माउस से राइट क्लिक करना है, व्यू पे आना है और यहाँ पे शो डेस्कटॉप पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो देखिए हमारे सामने जो है जितने भी हमारे आइकन्स थे तो वे सब शो करने लगे हैं। इसी अलावा जो है आप नीचे दिया है सॉर्ट बाई, और सॉर्ट बाई में जो है नेम के हिसाब से सॉर्ट करना, साइज के हिसाब से करना, और जो है आइटम्स के टाइप के हिसाब से या डेट मॉडिफाई के हिसाब से जो है आप इसको आप यहाँ पे सॉर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप जो है नेम के हिसाब से करना चाहते हैं तो नेम पे क्लिक कर देंगे, उनके नाम के हिसाब से ये सॉर्ट हो जाएंगे। और यदि आप जो है यहाँ पे सॉर्ट व्यू पे आपके साइज़ के हिसाब से करेंगे तो साइज़ पे क्लिक कर देंगे तो जो सबसे कम जिसका साइज़ होगा वो सबसे पहले रहेगा और सबसे ज़्यादा साइज़ की जो फोल्डर या आइकन्स हो गए वो सबसे लास्ट में रहेगा। तो इस प्रकार से आप जो है इसको जो है व्यवस्थित कर सकते हैं, सॉर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जो है यहाँ पे मिल जाता है टाइप, टाइप जो कि आइटम्स के हिसाब से, तो आइटम के हिसाब से आपको यहाँ पे व्यवस्थित करता हुआ मिल जाएगा। और यहाँ पे लिखा है इसके बाद डेट मॉडिफाई, तो डेट मॉडिफाई पे जाकर आप क्लिक करते हैं तो जिस प्रकार से जल्दी मॉडिफाई जो होता है वो पहले आता है, जो बहुत लास्ट का होता है लास्ट में चल जाता है। इससे पहले देखिए मैंने अभी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड 2007 का यहाँ पे आइकन्स लाए थे, तो अभी लाए हैं इसलिए वो पहले आ गया है। तो जो हाल ही के होंगे, जो जल्दी के होंगे ऊपर रहेगा, जो जितना ही लेट का रहेगा तो लास्ट में रहेगा। अगर आप जो है शॉर्ट बाई में यहाँ से डेट मॉडिफाई रखते हैं, अगर आइटम्स टाइप के हिसाब से रखेंगे तो इस पर कर देंगे तो आइटम के हिसाब से व्यवस्थित हो जाएगा। तो सॉर्ट बाई का प्रयोग होता है आइकन्स को व्यवस्थित करने के लिए, कि उसको साइज सेट करने के लिए कि कौन सा कवे नंबर पे रहे। इसके बाद आता है रिफ्रेश। आप क्या करते हैं, राइट क्लिक करते हैं और रिफ्रेश पे जो है लाकर लेफ्ट क्लिक कर देते हैं। ऐसे करने से जो है अगर किसी प्रकार का अगर प्रॉब्लम आ रहा होगा आपके सिस्टम्स में तो वो सिस्टम जो है थोड़ा सा स्पीड बढ़ जाती है उसका। तो समय समय में हमको इसको रिफ्रेश कर लेना चाहिए। इसके बाद दिया है पेस्ट। तो पेस्ट कब करते हैं ये भी जान लीजिए, जब किसी भी फाइल अथवा फोल्डर को अगर हम लोग जो है कॉपी करते हैं तो उस समय यहाँ पर हम लोग पेस्ट का प्रयोग करते हैं। मान लीजिए कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक हमारा पहले से है और एक मैं इसका और कॉपी चाहता हूँ, तो क्या करना है, दो तरीका होता है कॉपी करने का। एक तो होता है कि आप उस आइकन को पहले सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के लिए आपको अपने माउस से लेफ्ट की प्रेस करना है, इसके बाद जो है राइट की प्रेस करेंगे, ऑप्शन खुलेगा और इसमें से आपको देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कॉपी। अब इसी कॉपी पे जब क्लिक करेंगे तो ये कॉपी हो चुका है। अब मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए पेस्ट वाला ऑप्शन हमारा शो करने लगा। अब इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो देखिए उसका एक जो है कॉपी यहाँ पर पेस्ट हो चुका है। तो इस प्रकार से जो है आप जो है यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। नीचे लिखा पेस्ट शॉर्टकट, ये क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा इसको आइकन्स को बड़ा करके दिखा रहा हूँ तो समझ में आ जाएगा। देखिए जिस आइकन्स में नीचे यहाँ पर तीर इस प्रकार से बना हुआ है तो यह शॉर्टकट है, और जिसमें तीर नहीं बना हुआ रहता है वह हमारा शॉर्टकट नहीं होता। जैसे कि यहाँ पे आप कंट्रोल पैनल देख रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आपका यहाँ पे जो है यहाँ पे हमारा एक्सेल का जो है एक यहाँ पे फोल्डर रखा हुआ है। ये फोल्डर हमारा जो है शॉर्टकट नहीं है, लेकिन अगर हम इसका शॉर्टकट बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप चाहे तो यहाँ से डायरेक्ट बना सकते हैं, या फिर इसको आप कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद आप राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पर लिखा है पेस्ट शॉर्टकट, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए इसका शॉर्टकट बन गया। इसमें आपको यहाँ पे किसी भी प्रकार का तीर नहीं दिखाई दे रहा होगा, इसमें आपको यहाँ पे तीर दिखाई दे रहा है। अगर आप इस फोल्डर को डिलीट करते हैं तो किसी भी प्रकार का आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि आप केवल शॉर्टकट को डिलीट कर रहे हैं, ना कि उस फोल्डर को। तो ये जो है आपका होता है फोल्डर, मैं इसको जो है मीडियम साइज में कर दे रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पे आप अंडो, अंडो देख रहे हैं, तो अंडो का मतलब होता है एक स्टेप पीछे जाने के लिए। अगर आप जो इससे पहले जो कार्य कर चुके हैं उस पर जाना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक कर देंगे तो पीछे चले जाएंगे। देखिए अभी हमने पीछे किया तो जो है एक स्टेप हम लोग पीछे चले गए। अगर आगे आना हो एक स्टेप तो आप कंट्रोल प्लस वाई करें या एक रीडो करें तो आप आगे बढ़ जाएगा। देखिए यहाँ पे जो है आपको फोल्डर के लिए दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से अंडो का होता है पीछे जाने के लिए, रीडो का होता है आगे, आगे आने के लिए। मान लीजिए कि आपको कोई फाइल या फोल्डर स्वयं बनाना है, अपने नाम का फोल्डर बनाना है या किसी के नाम से फोल्डर बनाना है या ऑफिस का वर्क कर रहे हैं उसमें फोल्डर बनाना है, तो आप क्या कर सकते हैं, राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे आएंगे और पहला ऑप्शन जो आपको यहाँ पे दिया है फोल्डर, तो आप फोल्डर पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देखिए फोल्डर बनकर आ गया है। अभी यह एक्टिव है नाम लिखने के लिए, तो आप जिसके भी नाम लिखना चाहते हैं यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर लिख दिया सी के, और लिखने के बाद आप चाहे तो कहीं भी आपके डेस्कटॉप पे आप अपना पॉइंटर ले जाकर क्लिक कर सकते हैं तो ये एक्टिव हो जाएगा, या फिर इंटर कर दें। अब ये फोल्डर हमारा बन चुका है। एक बात और जान लीजिए, अगर डेस्कटॉप पे आपका कोई फोल्डर है, उस फोल्डर को आप ओपन करना चाहते हैं तो लगातार उस पर दो बार क्लिक करेंगे। जब दो बार क्लिक करेंगे लगातार तो ओपन हो जाएगा। एक तरीका तो यह है कि डेस्कटॉप से किसी भी फोल्डर या आइकन्स को कैसे ओपन किया जाए। सेकंड तरीका यह है कि आप क्या करें, पहले उसको लेफ्ट की प्रेस करके सेलेक्ट कर लें, राइट की प्रेस करें, इसके बाद ओपन का ऑप्शन ऊपर दिया है तो इस पर लेफ्ट की प्रेस कर दें, इससे भी ओपन हो जाएगा। लेकिन अच्छा यही होगा कि आप जो है किसी भी फोल्डर पे दो बार लगातार क्लिक करें जिससे कि वो ओपन हो जाए। अब बात कर लेते हैं टास्क बार में। मैंने पहले ही आपको जो है स्टार्ट मेनू के बारे में बता चुका हूँ कि स्टार्ट मेनू में यहाँ पर आपको सभी प्रोग्राम्स की जो है आपको लिस्ट मिल जाते हैं। आप जो है जिस पे भी वर्क करना चाहते हैं इसमें से आप ओपन कर सकते हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पे पावर का ऑप्शन मिलता है, पावर पे आप क्लिक कर सकते हैं तो आप देखेंगे कि आपका shut down, restart, sleep, disconnect, तो ये सब ऑप्शन आपको मिलेंगे। यहाँ पे डिस्कनेक्ट नहीं मिला, यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट मिल रहा है। लेकिन जब आप कई प्रोग्राम एक साथ चला रहे होंगे, यानी कि एक ही सिस्टम से कई सिस्टम चलाएंगे, तो वहाँ पे आपको डिस्कनेक्ट का भी ऑप्शन शो करेगा। लेकिन यहाँ पे अभी नहीं शो कर रहा क्योंकि हमारा सिंगल सिस्टम है।
इसके अलावा यहाँ पे लिखा है रिस्टार्ट, तो जिस प्रकार से आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करते हैं तो ऑटोमेटिक जो है स्विच ऑफ होता है, इसके बाद स्विच ऑन हो जाता है। उसी प्रकार आपका सिस्टम भी स्विच ऑफ होगा और स्विच ऑन हो जाएगा। ऊपर दिया शट डाउन, शट डाउन पे जब आप क्लिक करते हैं तो आपका सिस्टम शट डाउन हो जाता है, यानी कि बंद हो जाता है। तो पावर में आपको इसके बाद स्लिप दिया है तो स्लिप का प्रयोग करेंगे तो कुछ समय के लिए आपका सिस्टम जो है बंद हो जाएगा। तो पावर में ये आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। इसके बाद आपका दिया सेटिंग, तो सेटिंग पे आप क्लिक करके जाकर अपने सिस्टम में सेटिंग कर सकते हैं। जैसे कि आपको डिस्प्ले में किसी प्रकार का सेटिंग करना हो, डिवाइस से संबंधित सेटिंग करना हो, नेटवर्क से संबंधित सेटिंग करना हो, पर्सनलाइज का सेटिंग करना हो जिसमें बैकग्राउंड हो, लॉक स्क्रीन को लॉक करना, उसका कलर चेंज करना, या फिर आपके कोई सिस्टम वो आपका ऐप है जिसको अनइंस्टॉल करना चाहते हैं या अकाउंट बनाना चाहते हैं, यूजर अकाउंट बनाना चाहते हैं, तो ये सभी काम जो है आप अपडेट करना चाहते हैं तो ये सभी काम आप जो है विंडोज़ सेटिंग में जाके कर सकते हैं, जो कि आप स्टार्ट मेनू में आएंगे और यहाँ से सेटिंग वाले ऑप्शन में मिल जाएगा। ऊपर है पिक्चर, जब आप पिक्चर पे क्लिक करेंगे तो पिक्चर के फोल्डर में जो भी आपके यहाँ पे पिक्चर आपके इमेज होंगे वो आपको दिखाई देने लगेंगे, आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट दिया है, तो डॉक्यूमेंट वाले फोल्डर में जितना भी आप जो है फोल्डर आप डाउनलोड करके रखे होंगे या सेव करके रखे होंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए ये सभी जितना भी हम लोग सेव करके रखे हैं इसमें तो हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो जब आप को-, कोई भी फाइल सेव करते हैं तो उस समय आपसे पूछा जाता है कि आप इसको रखेंगे कहाँ, तो अगर आप वहाँ पे डॉक्यूमेंट चुनते हैं तो आपका यहाँ डॉक्यूमेंट में शो करता है। ये आप यहाँ से भी देख सकते हैं, जिस पीसी से भी देख सकते हैं। अगर आप विंडोज़ सेवन चला रहे हैं तो उसमें माई कंप्यूटर होगा, लेकिन अगर विंडोज टेन चला रहे हैं तो उसमें आपका दिस पीसी होगा। तो ये चीज़ आपको दिस पीसी में भी देखने के लिए मिल जाता है। ऊपर हमारा यहाँ पे जो कंप्यूटर लिखा है, मैं अपने यूज़र का नाम कंप्यूटर लिखा हूँ, तो आप जिस, जिस भी नाम का यूज़र रहता है तो आपको यहाँ पे दिखाई देता है। हमारे सिस्टम में इतना यूज़र बना हुआ है इसलिए हमको यहाँ पे इतना सब दिखाई दे रहा है। उसके अलावा सेकंड में आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स मिल जाता है। सर्च बॉक्स में आप किसी भी फाइल अथवा फोल्डर या प्रोग्राम के नाम को सर्च कर सकते हैं। तो सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए कि मुझे जो है यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का वर्ड चलाना है, तो मैं यहाँ पे ऐसे लिख सकता हूँ माइक्रोसॉफ्ट, देखिए आगे इतने लिखने में आ गया है। बस आपको क्या करना, इसी ओपन पे क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करते हैं तो यह है ओपन हो जाएगा। तो किसी भी फाइल अथवा फोल्डर को जो है आप सर्च बॉक्स में सर्च करके ओपन कर सकते हैं। उसके अलावा जो महत्वपूर्ण है वो है टास्क व्यू। टास्क व्यू पे जब आप क्लिक करते हैं तो अभी हाल ही में जितना जो है आप मिनिमाइज किए रहते हैं या चलाए रहते हैं तो सब आपको यहाँ पे मिल जाता है। जिस प्रकार हम लोग मोबाइल में मिनिमाइज करते हैं, मिनिमाइज करने के बाद आपको राइट में आपको या लेफ्ट, किसी किसी में लेफ्ट में आ रहा है, किसी किसी में राइट में आ रहा है, तो आप उस पर क्लिक करते हैं जितना सब मिनिमाइज किए रहते हैं सब मिल जाता है। मान लीजिए ये सब मिनिमाइज किया गया है, अभी हाल ही में चलाया गया होता है, तो आपको चाहते हैं कि इसको मैं, मैं देखिए मेरा फ़ोटो मान लीजिए फोटोशॉप में बनाया गया, तो मुझे इसको देखना है, तो अब मैं आसानी से इसी पे क्लिक कर दूंगा, ऑटोमेटिक वही हमारा खुल जाएगा।
देखिए खुला है, फोटोशॉप सेवन में है ये, एडोब फोटोशॉप सेवन पॉइंट ओ, देखिए खुल गया। तो इस प्रकार से जैसे आप लोग मोबाइल चलाते हैं वहाँ पे आपको मिनिमाइज करने के बाद जो है जब उसको दोबारा ओपन करते हैं तो आप राइट में आप करते हैं तो जहाँ से जिस भी कंडीशन में आप उसको बंद किए रहते हैं, मिनिमाइज किए रहते हैं, तो वहाँ पे पहुँचा देता है। तो इसी प्रकार आपको टास्क भी, भी यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेकंड जो आपको नीचे यहाँ पे जो कई ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं ये सब फोल्डर हैं। और ये सब किस प्रकार के फोल्डर होते हैं मैं आपको भी बता देना चाहता हूँ। ये तीन चार प्रकार के फोल्डर हो सकते हैं। एक वे फोल्डर होते हैं जिनको आप जो जो है मिनिमाइज कर देते हैं। दूसरा वे फोल्डर होते हैं जिन पर आप पिन कर देते हैं। पिन करने का क्या मतलब है ये भी देख लीजिए और कैसे पिन किया जाता है। मान लीजिए इसमें हमारा एम एस वर्ड नहीं दिखाई दे रहा, मैं चाहता हूँ एम एस वर्ड भी इसी में है, जैसे कि मुझे बार बार जिस पर वर्क करना हो तो उसको हम लोग पिन करके रख ले। अब राइट क्लिक किए, राइट क्लिक करने के बाद आप जो है जिस भी प्रोग्राम को जो है यहाँ पे पिन करना चाहते हैं, पहले सबसे पहले वो प्रोग्राम ओपन कर लेंगे। मैंने यहाँ पे आया और यहाँ पे इसके बाद राइट क्लिक किए। राइट क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा है पिन टू स्टार्ट। अब इस पर आप क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर आ गया है। इसके अलावा आप चाहें तो इसे नीचे ला के यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हैं, कहीं पे भी ला के एडजस्ट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ साइड में हो जाए तो साइड में आ गया। अब जब भी ओपन करना होगा यहाँ पे क्लिक करेंगे और आसानी से ओपन कर पाएंगे। तो इस प्रकार से जो चीज़ पिन कर दिया जाता है वो भी यहाँ पे आ जाता है। और अगर आप कोई प्रोग्राम या कोई फाइल ओपन किए हैं तो उसका भी आइकन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। उदाहरण के लिए जैसे कि मैं मान लेता हूँ कि मैं यहाँ पे टाइपिंग मास्टर ओपन कर रहा हूँ, तो टाइपिंग मास्टर पे जैसे मैंने ओपन किया तो देखिए टाइपिंग मास्टर हमारा चल रहा है, लेकिन यहाँ पे टास्क बार में आप नीचे देख सकते हैं कि आपको जो है टाइपिंग मास्टर का यहाँ पे सिंबल आपको देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि उसका फोल्डर यहाँ पे भी मिलता है। तो जिस भी आइकन पे आप क्लिक करके जो आपको यूज करते हैं जो भी प्रोग्राम, तो उसके भी आइकन नीचे दिखाई देते हैं और जिसको आप मिनिमाइज कर देते हैं वो भी नीचे दिखाई देता है। मान लीजिए कि जो है मैं जैसे मैंने यहाँ दिस पीसी ओपन किया, अब दिस पीसी को मैंने यहाँ पर तीन कंट्रोल बटन होते हैं, एक होता है जो माइनस है मिनिमाइज का, जो इस प्रकार से बना हुआ मैक्सिमाइज है, जो क्रॉस का बना रहेगा वो होगा क्लोज का। अगर आप मिनिमाइज कर देंगे तो वो भी आपको नीचे यहाँ पे आ जाएगा। अभी मैं आपको देखिए इस पर क्लिक किया, देखिए ओपन हो गया। तो जिसको आप मिनिमाइज कर देते तो वो भी फोल्डर जो है आपका टास्क बार में आ जाता है। उसके अलावा यहाँ पे आपका जो ऑप्शन दिया, तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहे हैं जगह के अभाव में, तो वो सब ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे वॉल्यूम दिया है, तो यहाँ से आप क्या करते हैं अपने आवाज़ को जो है आगे पीछे बढ़ाकर सेट कर सकते हैं। अगर आप जो है राइट साइड में ले जाएंगे तो आवाज़ बढ़ेगा और लेफ्ट साइड में लाएंगे तो इसकी आवाज़ जो है कम हो जाएगी आपकी ऑडियो की। ये चीज़ है। यहाँ पे आपको भाई मेरा नेट कनेक्ट है, अगर नेट नहीं कनेक्ट रहता तो यहाँ पे जो है आपका ब्राउज़र का जो सिंबल होता है उस प्रकार का सिंबल दिखाई देता है, इसको कहते हैं नेट कनेक्टर। तो आप यहाँ से नेट कनेक्ट कर सकते हैं, वाईफाई के माध्यम से एयर मोड में डाल सकते हैं, मोबाइल हॉटस्पॉट जो है ऑन कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पे आप जो देख रहे हैं विंडो इन वर्क स्पेस है, तो आप इस पर जो है वर्क काम कार्य करने के लिए होता है, नॉर्मल इसका प्रयोग नहीं किया जाता है। इसके अलावा जो आपको यहाँ सेकंड दिया है टच कीबोर्ड कीबोर्ड दिया। अब जो है आप चाहते हैं अगर आपका कीबोर्ड ख़राब हो गया है तो आप डायरेक्ट यहाँ से भी अपना कीबोर्ड प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप मोबाइल में प्रयोग करते हैं उसी तरह से इसमें भी दिया है। तो आप जिस भी की को दबाना चाहते हैं बस आपको इस सिंपली उसी को क्लिक करना। मैं आपको करके दिखला देता हूँ। मान लीजिए मैंने नोटपैड ओपन किया और नोटपैड ओपन करने के बाद अब जो है आप इसमें लिखना चाहते हैं लेकिन आपका कीबोर्ड ख़राब है, तो आप जो है इस कीबोर्ड का प्रयोग कर सकते हैं और आपको जो भी लिखना है आप ऐसे टाइप करेंगे तो देखिए ऊपर टाइप हो रहा है। स्पेस करना आप इस पर क्लिक कीजिए, लिखिएगा तो आपका हो जाएगा। और आपको इंटर करना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, इंटर हो जाएगा। और बैक स्पेस करना है तो आप इससे क्लिक करेंगे तो बैक स्पेस हो जाएगा। तो सभी ऑप्शन जो है आपको यहाँ पे मिल जाता है इस कीबोर्ड में। तो मैं इसको काट दे रहा हूँ, do not save, मुझे नहीं सेव करना है। तो इस प्रकार से जो है आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर लैंग्वेज मिलता है कि कौन सा लैंग्वेज चल रहा है आपके सिस्टम में। यहाँ पर डेट एंड टाइम मिलता है टास्क बार में, और लास्ट में आपको मिलता है नोटिफिकेशन। जैसे कि मोबाइल में आपको नोटिफिकेशन आता है तो ऊपर से आप स्लाइड करते हैं और देख पाते हैं, और उसी प्रकार आपके सिस्टम में टास्क बार में यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे मिल गया है। तो अभी मेरा कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन इसीलिए लिखा है कि नो न्यू नोटिफिकेशन। अगर कोई नोटिफिकेशन आया रहता है उसी पे क्लिक करते हैं तो आसानी से हम उसको पढ़ पाते हैं। तो इस प्रकार से जो है आप कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको कुछ और ऑप्शन बता देना चाहता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि मुझको ये जो सीके जो है फोल्डर है इसको मैं डिलीट करना चाहता हूँ। तो जब डिलीट करने का दो तीन तरीका मैं आपको बता दे रहा हूँ। पहला तरीका तो यह है कि आप इसको सेलेक्ट कर लें और सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से डिलीट का जो है बटन आप दबा देंगे तो ये फोल्डर जो है डिलीट हो जाएगा। एक तरीका वह होता है, और दूसरा तरीका होता है कि आप इसको सेलेक्ट करें और राइट क्लिक करें और डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। लेफ्ट की जैसे इस पर क्लिक करेंगे वो फोल्डर डिलीट हो जाएगा। लेकिन ये फोल्डर परमानेंटली डिलीट नहीं हुआ है, ये फोल्डर हमारा रिसाइकिल बिन में चला गया है। तो आप जो है रिसाइकिल बिन से जाके इसको दोबारा डिलीट चाहे तो डिलीट कर दे या फिर चाहे तो इसको रिस्टोर कर सकते हैं। सीके के नाम से था, अभी दिखाई नहीं दे रहा है, तो आप नॉर्मली क्या करें यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं सीके, और मैंने यहाँ पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पर है सीके के नाम से। अब आप चाहते तो यहाँ से इसको डिलीट कर सकते हैं या फिर चाहिए तो इसको रिस्टोर कर सकते हैं, दोबारा प्रयोग करने के लिए वहाँ पे आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, पहले लेफ्ट क्लिक करके इसको सेलेक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करना है और ऊपर ही ऑप्शन दिया है रिस्टोर। अब रिस्टोर का प्रयोग करेंगे तो बैक आ जाएगा, आपको मिल जाएगा। लेकिन यहाँ से काटना चाहते हैं तो कट कर सकते हैं या फिर डिलीट करना चाहते हैं डिलीट कर देंगे। लेकिन अगर यहाँ से डिलीट करेंगे तो आप इस फोल्डर को दोबारा नहीं प्राप्त कर पाएंगे। और रिस्टोर पे क्लिक करेंगे तो ये जो है यहाँ से आ जाएगा आपको जहाँ पर था वहीं पर। देखिए यहाँ पर दोबारा लौट कर चला आया। तो इस प्रकार से जो है आप इसको रिस्टोर कर सकते हैं। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि मैं कोई फोल्डर है जिसको मैं हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि रिसाइकिल बिन में ना जाए, उसको बाउंस कर जाए, तो क्या करना है आपको, इसको जिस भी फोल्डर को करना है उसको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद अपने कीबोर्ड में शिफ्ट के साथ डिलीट बटन प्रेस करना है। जैसे ही आप उसको प्रेस करते हैं तो आपके सामने जो है एक नोटिस आ जाएगा कि are you sure you want to permanently delete this folder, क्या आप निश्चिंत हैं कि आप इस फोल्डर को हमेशा हमेशा के लिए मिटाना चाहते हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि हमेशा हमेशा के लिए मिट जाए तो आप क्या करेंगे, यस पे क्लिक कर दीजिए या फिर अपने कीबोर्ड से इंटर प्रेस कर दीजिए। तो ये जो है फाइल यहाँ से डिलीट हो जाएगा आपके पूरे कंप्यूटर से, रिसाइकिल बिन में भी आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, रिसाइकिल बिन में आया और यहाँ सर्च बॉक्स में मैंने लिखा सी के और मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो देखिए अब वो फोल्डर हमको दिखाई नहीं दे रहा है, सब दूसरा दूसरा फोल्डर है, वो फोल्डर हमारा यहाँ पे नहीं है, यानी कि मेरे पूरे कंप्यूटर से ही वो फोल्डर डिलीट हो चुका है। तो इस प्रकार से जो है आप कर सकते हैं। और यदि आप कोई फोल्डर बनाए हैं और आप उसका नाम चेंज करना चाहते हैं तो आप उसको रीनेम कर सकते हैं। तो रीनेम कैसे किया जाता है ये भी जान लीजिए। जैसे कि मान लीजिए मैंने एक फोल्डर बनाया, न्यू पे आया, न्यू पे आने के बाद यहाँ पे आया और मैंने इसको जो है लिख दिया सी के और इंटर, ये फोल्डर मेरा बन गया। अब मैं इसका नाम चेंज करना चाहता हूँ तो दो तरीका है। एक तरीका है तो इसको आप सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद कीबोर्ड से एफ टू प्रेस कर दें, इसके बाद नाम लिखने के लिए आ जाता है, इसके बाद जो भी आपको नाम लिखना है लिख सकते हैं। एक तो ये तरीका। दूसरा तरीका क्या है कि जो है आप यहाँ पर राइट क्लिक करें और राइट क्लिक करने के बाद आप जो है जैसे राइट क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। तो सबसे नीचे से दूसरे स्थान पे आप देख रहे होंगे रीनेम का ऑप्शन आता है, इस पर आप लेफ्ट क्लिक के प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखने के लिए हमारा एक्टिव हो चुका है। अब आप जो है यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, जैसे कि मुझे लिखना है चेतन, ठीक, मैंने चेतन लिख दिया और इंटर कर दिया। देखिए चेतन के नाम से जो है हमारा ये फोल्डर सेव हो चुका है। तो इस प्रकार से आप जो है नाम चेंज कर सकते हैं। आशा करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।